आगरा में सरवाधेत लोग प्रीय चैनल सीन्यूस की एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें कि तांसिकंदर रुंकता में मिट्टी की डहाय गिरने से तीन बच्चों की मौत के बाद ग्रामे दोश्यों को खनन माफिया घोशित करने के साथ साथ खनन अधनियम में मुकंदमा दर्च करने के भी मांग कर रहे हैं रुंकता सिकंदरा में पिछले दिनों तालाप के पास खेल रहे बच्चों पर मिट्टी की डहाय गिर गई थी मिट्टी में दब कर तीन मासूमों की जान चली गई जबकि काई घाल हो गए थे घाल बच्चों का अब बीबे अस्पताल में लाच चल रहा है कलेक्टरेट सिस्पी के पास पहुची महिला पुर्शों की भीड दोशियों को खनन माफिया घोशित करने के साथ खनन अदिनियम के तहट कारवाई करने की मांग कर रही है थाना सिकंद्रा के अंतरगत गाओं रुनकता में अवैद खनन हुआ था मिट्टी का जो परवारी जन्ने किया और पुलिस को ये बता दिया था कि मिट्टी खोदने की अनुमती है पुलिस की ये लापरवाई रही कि उन्होंने परमीशन देखी नहीं उन्हों परदान के लोगों ने मिट्टी को खोद करके 1200-1400 और 1000 रुपे में उस मिट्टी को बेचा है और करीब 65 ट्रॉली मिट्टी खोद करके जो है उसको बेचा गया है वहां अनसूचित जाती के लोगों के लिए ये नियम और कानून है कि 20 वर्स तक अगर वो किसी जमीन का उपयोग करते हैं तो वो संपत्ती जो है सारवजनिक मानी जाती है तो उस सुखादिकार अधिनियम के तैट जब बच्चे वहां खेलने के लिए गए पूर्व की भाती तो मिट्टी की धाय गिर पड़ी जिसमें बच्चे दब गए जिसमें दो लड़की और एक बच्चे की मौत हो गई तो हम निवेदन ये करने आयते है कि खनन अधिनियम लगे एसी एस्टी एट्रोसिटी जे एक्ट लगे और भू माफिया उसमे घोसित हो ये निवेदन करने आये कप्तान साब का रुख आज बहुत अच्छा रहा है पहले भी उन्होंने अनसूची जाती के लोगों की समस् की आरोप लगाये जा रहा है कि ग्राम प्रधान अन्नूसिकरवार और उसके साथी तालाब की सफाई कराने के नाम पर मिट्टी बेशते चले आ रहे थे तालाब के किनारे घर भने होने के कारण लोगों ने विरोध भी किया लेकिन दबंग प्रधान और उसके गुरगे ज बठीजों द्वारा जो लाव परवाई बरती गई है जिसमें अनसोचे जाती के तीन बच्चों की मौत हो गई है उसी संबन्द में आज हम जलादकारी मौदे और स्सपी साफ से मिले उन्होंने ये पूरा अस्वासन दिया है कि उनमें जो सिकंद्रा ठाने की पुलिस ने जिसमें जो धाराएं नहीं बढ़ाएं एस्टी एस्टी का जो मामला बनता है उन धाराओं के खिलाप सकत कारवाई की जाएगी और उनको जिल बेजा जाएगी लोगों का कहना था कि ग्राम प्रधान का बस्ता जमा होने के बावजूद भी अनु सिकरवार प्रधान पत का दुरुपियों कर मिट्टी बेच रहा था इसी वज़े से तीन मासूम बच्चों के जान चली गई SSP बबलू कुमार ने आश्वासन दिया है मुकदमे में खनन अदिनियम की धाराएं बढ़ाई जाएंगी हासे के बाद से ही प्रधान अनु से करवार और उसके साथी घरों से फरार चल रहे है SSP ने सभी थानर प्रभारियों को निर्देशित कर दिया है कि बगर पुलिस के अनुमती के कोई भी संचालक अपनी JCB को इस तरह के कारे के लिए नहीं भेजेगा अगर कोई भी JCB इस तरह मिट्टी खोदने के कारे में प्रयोग की गई तो उस पर कड़ी कारवाई की जाएगी सी नियूस के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट